आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ तवा बेबी पीजा रेसिपी यह बच्चों को बहुत ही पसंद आने वारी रेसिपी है और इसे हम बिना मेदे के हल्दी स्टाइल में बनाएंगे पीजा बनाने के लिए हमने लिए हैं चार उबले आलू, आधा कप चावल का आटा और एक कप भीगे हुए पोवे, चीज, पनीर, एक कप उबले हुए स्वीट कॉन, स्वीट कॉन को हमने पानी में नमक डाल कर उबाल लिया है आधा कप कद्दू कस किया हुआ गाजर, एक मीडियम बारिक कटा हुआ टमाटर, एक मीडियम बारिक कटा हुआ प्याज, आधा कप शिमला मिर्च अब हम एक कडाई लेंगे, गेस ओन करेंगे और इसमें एक शमज घी डालेंगे अब हम इसमें क्याज डालेंगे, उसे थोड़ा सा भून के और शिमला मिर्च, राजर, कमाटर सुप डालेंगे गेस मेडियम करेंगे जो ने इस बॉयल स्वीट कॉन लिए थे वो भी इसमें राल देंगे और इसमें मीडियम सेम पर पांच मिनिट तक ड़कर पकाएंगे अब हम आलू को इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे आलू को हमने कद्दूकस कर लिया है अब हम इसमें पोहा लिया है डालेंगे और आधा कटोरी जो चावल काटा लिया था वो भी इसमें मिक्स कर देंगे और आधा चम्मच काली मिर्च और एक छोटा चम्मच नमक नमक आप अपने टेस्ट के अपसे डाल सकते हैं अब हम इन सब को मिक्स करके एक डो बनाएंगे डो बनके तयार हो गया है पांच मिनिट हो गये हैं अब हम सबजी हम चेक करना हैं यह देखिए हलका सा पक गई हैं इन्हें ज्यादा दय तक भी नहीं पकाना हैं अब हम इसमें थोड़ा सा पनीर डालेंगे और आधा चोटा चम्मच चाट मसाला आधा चोटा चम्मच काले मिर्च पावडर अब हम इन सब को मिक्स कर देंगे और गेस बन कर रहेंगे अब हमने जो डो बनाया है उसकी छोटी छोटी टिक्या बनाएंगे जिसे हम पिज़ा के बेस के रूप में यूज करेंगे इस तरह हमारे पिज़ा का बेस बन का तयार है अब हम इनको तवे पे सेकेंगे इसके लिए हम एक तवा लेंगे गेस ओन करेंगे और इसमें 2 इस्पून ओइल डालकर इसमें तिक्या डालकर सेकेंगे और इसे 5 मिलिट तक ढख कर पकाईंगी मिडियम फ्लेंप पर। पीज़ा बेस को यह टिक्या को बार बार चेक करते रहेंगे और इसे हम 5 मिलिट के बाद इसकी साइड़ चेंज कर देंगे तक हमें एक साइड को ज्यादा नहीं पकाना है यह इतना ही पकाना है गेस कम कर देंगे और इसके उपर एक टॉमेटो सॉस की लेयर बनाएंगे इस तरह से सब पर हमने सॉस फेला दिया है अब हम इसके उपर जो टॉपिंग का हमने मटेरिल बनाया था वो डालेंगे और इसके उपर डालेंगे अब हम चीज कि यह बच्चों को बहुत ही पसंद होती है और इसी की वज़े से बच्चों को पिज़ा भी बहुत पसंद आता है अब हम थोड़ा सा ओईल यह जो पीज़ा बेट है इसके चारो तरब डालेंगे और इसे ध्लब कर पकाएंगी फाइफ टेन इनिट बीच बीच में आप इसे शेक करते रहें नहीं तो यह आज पास से लग जाएगा बेबी पीज़ा बनकर तयार हो गए है अब आप देख सकते हैं कि इसका जो बैस है वो भी अच्छा प्रिस्पी ब्राउन हो गया है अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे बेबी बीज़ा बनकर तयार है अब हम इस पर औरेगेनों थोड़ा सा औरेगेनों स्प्रेट करेंगे और चीली फ्लेक्स और इस पर ला लेंगे थोड़ा सा सॉस अब हमारा बेबी पीज़ा बनकर पूरी तरह से तयार है अब आप इसे सरु कर सकते हैं अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए